Hello Friends, आज हम बनाएंगे kheksi की सब्जी जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। टेस्टी के साथ साथ ये बहुत ही ज़्यादा पौष्टिकता भी होता है। तो चलिए देर न करते हुए इस receipe को कैसे बनाया जाता है देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है 300 ग्राम kheksi. तो इस तरीके से मैंने देसी वाले kheksi लिए हैं जो कि एकदम फ्रेश है और बहुत ही अच्छे से मैंने इसे धो लिया है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसकी अब हम कटिंग कर लेते हैं। तो उसके लिए कुछ नहीं करना है, जो उसका ऊपर वाला हिस्सा होता है उसे हमें बस काट के हटा लेना है छोटा सा, और बस इसके हमें दो दो पीस इस तरीके से कर लेनी है। और ये बहुत ही ज़्यादा नरम है, मतलब क्या बोलते हैं आपकी भाषा में, हमारे यहाँ तो इसे क्योंची कहा जाता है। क्योंची मतलब कोमल कोमल जो रहते हैं ना, वो है। तो हमें अच्छे से इसे इस तरीके से दो दो पीस इसे काट लेना है। और ये देख सकते हैं मैंने सभी खेक्सियों को यहाँ पर दो दो पीस काट करके रख लिए है। और बस हम क्या करेंगे, इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र करने के बाद हम इस पर डालेंगे सबसे पहले आधा चम्मच नमक, साथ ही इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट इस टाइम पे ऐड करेंगे और एक चम्मच यहाँ पर मैंने बेसन लिया है। तो बेसन मैंने यहाँ पर बड़ा चम्मच लिया है, छोटा चम्मच आप ले रहे हैं तो दो चम्मच लीजिएगा। और बस हाथों की सहायता से इसे अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर लेना है ताकि जो जितने भी kheksi है ना उस पर बहुत अच्छे से इस तरीके से मसालों का, बेसन का जो कोटिंग है वो अच्छे से आ जाए। उसके बाद चलते हैं cooking के प्रोसेस पे। तो मैंने इधर ले लिया एक कढ़ाई, कढ़ाई में डालेंगे सरसों का तेल। तेल जैसे ही अच्छे से गर्म हो जाए बस हमें उसमें ऐड करनी है kheksi, जो कि हमने अभी मसाले पे लपेट के रखा था ना वो। और इसे अच्छे से आधा ही हमने डाला है, आधा हम बचा करके रखेंगे। और फ्रेंड्स यहाँ पर एक चीज़ और है कि जब भी आप मसालों के साथ kheksi को इस तरीके से कोटिंग करें ना तो 10 से 15 मिनट के लिए उसे रेस्ट दें, उसके बाद ही आप उसे फ्राई करें, है ना। तो देख सकते हैं एक साइड से जैसे ही अच्छे से वो पकने लगे तो हम उसकी साइड यहाँ पर चेंज कर लेंगे। तो 5 से 7 मिनट के अंदर लो फ्लेम पे वो एक साइड से बहुत अच्छे से इस तरीके से पकनी शुरू हो जाती है। तो इस तरीके से मैंने इस पे सभी जो खेक्सियाँ थी जो हमने डाली थी वो उसकी मैंने साइड यहाँ पर चेंज कर दी है। दूसरे साइड से भी इसी तरीके से अलटते पलटते हमें 5 से 7 मिनट के लिए लो फ्लेम पे अच्छे से फ्राई कर लेना है। और आप देख सकते हैं दोनों साइड से हमारी kheksi बहुत अच्छे से यहाँ पर फ्राई हो चुकी है। देखने से कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है, सोच सकते हैं दोस्तों खाने में कितनी ज़्यादा टेस्टी बनने वाली है ये receipe. तो चलिए ये भी बहुत अच्छे से फ्राई हो गई है। अब हम क्या करेंगे, इसका जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो निथारते हुए हमें इसे एक प्लेट पे निकाल करके रख लेना है। तो इसी तरीके से हम अपने सारे खेक्सियों को निकाल चुके हैं इस प्लेट पे, और जो बचा हुआ kheksi है ना वो भी हमें इसी टाइम पे यहाँ पर फ्राई कर लेना है। तो चलिए वो भी हमें ऐड कर देते हैं और इसे अच्छे से चम्मच की सहायता से यहाँ पर कढ़ाई पे अरेंज कर लेते हैं ताकि जो सभी खेक्सियाँ हैं सभी साइड से एकदम बराबर मात्रा में पक जाए। और जैसे ही ये सब खेक्सियाँ अच्छे से पक जाती है तो ये देख सकते हैं हमारे यहाँ पर ये भी kheksi की जो हमने दूसरा बैच डाला था वो भी बहुत अच्छे से यहाँ पर फ्राई हो चुका है। इसे भी हमें इसी तरह तेल निथारते हुए उसी प्लेट पे निकाल लेनी है।
तो ये देख सकते हैं हमने इसे निकाल लिया है प्लेट पे और चलते हैं उसी ऑयल पे हम डाल देंगे एक चौथाई चम्मच जीरा, साबुत जीरा हमने ऐड किया, आधा चम्मच कूटा हुआ धनिया, आधा चम्मच कूटा हुआ सौंफ और इसे कलौंजी या फिर मंगरेला बीज कहते हैं वो हमने एक चौथाई ऐड किया। उसके चटकने के बाद हमने यहाँ पर ऐड किया प्याज। तो एक बड़े साइज का प्याज जिसे हमने बारीक बारीक काट लिया है वो ऐड करके हमें अच्छे से प्याज को यहाँ पर भून लेना है। लो फ्लेम पे प्याज को अच्छे से यहाँ पर पका लेना है ताकि जो प्याज का कच्चापन है ना वो बहुत अच्छे से यहाँ पर दूर हो जाना चाहिए। तो पाँच से सात मिनट में देख सकते हैं दोस्तों हमारा यहाँ पर प्याज बहुत अच्छे से पक चुका है। कलर भी देख सकते हैं बहुत अच्छे से चेंज हो चुकी है। इसी स्टेज पे हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, क्योंकि हमने पहले भी अदरक लहसुन आधा चम्मच ऐड किया था तो इस टाइम आधा चम्मच ही ऐड करेंगे। टोटल हमने इस receipe पे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट यूज़ किया है। और बस अदरक लहसुन को अच्छे से मिक्स करते हुए इसे फिर से दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे ताकि जो अदरक लहसुन है ना उसका भी हल्का सा कच्चापन दूर हो जाए। उसके बाद हम इस पर डालेंगे टमाटर, जो कि एक बड़े साइज का टमाटर है, है ना, वो हमने यहाँ पर अच्छे से कद्दूकस करके लिया है और उसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। टमाटर को यहाँ पर अच्छे से पका लेंगे ताकि जो टमाटर है ना अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, उसका सारा कच्चापन यहाँ पर दूर हो जाए। फ्रेंड्स, आपने kheksisabji तो बहुत बार बनाई होंगी और बहुत बार खाई होंगी, है ना, पर एक बार इस तरीके से ट्राई करिएगा। सच में दोस्तों आपको ये receipe खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और अपना सुझाव हमारे साथ शेयर करिएगा। टमाटर के भुनने के बाद हम डालेंगे इस पर नमक स्वाद के अनुसार, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और मैंने डाला इस पर आधा चम्मच किचन किंग मसाला। चाहो तो आप यहाँ पे गरम मसाला या फिर कोई भी मसाला घर में जो आप सब्जी मसाला यूज़ करते हैं ना वो मसाला आप ले सकते हैं। बस इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और ये देखिए मसाला हमारे यहाँ पर बहुत अच्छे से मिक्स हो गई है। तो बस हम उस पर डालेंगे पानी। तो यहाँ पर मैंने एक मीडियम ग्लास का पानी लिया है, एक ग्लास। उसे डालने के बाद अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं। जैसे कि दोस्तों kheksi अभी मार्केट में बहुत ज़्यादा आनी शुरू हो चुकी है और ये बहुत ही ज़्यादा प्रोटीन विटामिन से भरपूर होता है, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। साल में एक बार आती है ये kheksi, जो कि जंगलों का राजा कहा जाता है इस kheksisabji को, है ना। तो आप एक बार ज़रूर बनाकर खाइएगा, आपको बहुत पसंद आ जाएगा। ग्रेवी में हमने ऐड कर दिया kheksi और उसे लो फ्लेम पर हमने ढक करके पकाया था सात मिनट के लिए। और आप देख सकते हैं मसालों के साथ बहुत अच्छे से हमारे यहाँ पर kheksi मिक्स हो चुकी है, बहुत अच्छे से पक चुकी है। इतना पकाने के बाद बस इसमें हम ऐड करेंगे हरा धनिया। तो लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छे से तैयार है, बिल्कुल नए तरीके से नए स्वाद में kheksi की ये मज़ेदार सी receipe. तो आप इस बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। और हाँ फ्रेंड्स, आपको आज की ये receipe पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, साथ ही कमेंट करके बताइएगा कि kheksi आपको कैसी लगी। और हाँ, आपके यहाँ इसे क्या कहा जाता है? जहाँ तक इसे हर जगह अलग-अलग नामों से जाना जाता है। हमारे यहाँ तो इसे kheksi कहा जाता है, आपके यहाँ इसे क्या कहा जाता है बताइएगा।
और हाँ, चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा इसी तरह की नई नई रेसिपी देखने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस करिएगा ताकि जब भी हम न्यू रेसिपी अपलोड करें सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। मिलते हैं नए रेसिपी के साथ। Bye bye.